नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक कुमार सिंह आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, अब आप लोग मुझे Unacademy पर भी फॉलो कर सकते हैं। फॉलो करने के लिए आपको करना क्या होगा, आपको प्ले स्टोर में जाकर Unacademy का लर्निंग ऐप डाउनलोड करना होगा। उसके बाद सर्च बॉक्स में जाकर आप मुझे फॉलो कर पाएंगे, जहां मैं आपको एसएससी, बैंक और रेलवे संबंधित कोर्स प्रोवाइड करूंगा। अगर आप ये प्रक्रियाएं नहीं कर पा रहे हैं तो आपके पास एक ऑप्शन और भी है। आप नीचे वीडियो का डिस्क्रिप्शन खोलेंगे, जहां पर आपको एक लिंक मिलेगा। लिंक को ओपन करते ही आप हमको डायरेक्ट फॉलो कर सकते हैं।
दोस्तों बात करेंगे उत्तर प्रदेश पुलिस सिपाही भर्ती 2018 की परीक्षा को लेकर। वो कौन सी चीज़ है अगर आप अपने साथ लेकर जाते हैं तो आपको परीक्षा केंद्र से बाहर किया जा सकता है। वो चीज़ अगर आप लेकर गए तो आपको हो सकता है परीक्षा देने ना दिया जाए। तो इन सब चीज़ों में हम लोग विस्तार से बात करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप वास्तव में तैयारी करना चाहते हैं UP POLICE, रेलवे या फिर UP LEKHPAL की, तो आपसे एक निवेदन है, नीचे एक लाल बटन बना होगा जिसको दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ हमारे व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम चैनल के माध्यम से आपको लगातार अच्छी से अच्छी और बेहतर तैयारी कराई जाएगी। तो दोस्तों जितना भी लिंक है वो नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, आप एक एक करके सभी से ऐड हो जाइए, क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको इन परीक्षाओं से संबंधित प्रैक्टिस सेट, मॉडल पेपर और अच्छी से अच्छी पीडीएफ बिल्कुल फ्री प्रोवाइड की जाएगी। तो दोस्तों आइए जान लेते हैं पूरी खबर विस्तार से। तो सबसे पहले उत्तर प्रदेश पुलिस के इकतालीस हज़ार दो सौ पचास पदों पर होने वाली सीधी भर्ती 2018 के लिए रिटन एग्जाम की डेट घोषित कर दी गई है। आप सभी को पता है उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड ने सिपाही भर्ती में लिखित परीक्षा अठारह व उन्नीस जून को निर्धारित की है। सिपाही भर्ती परीक्षा में शामिल होने वाले कैंडिडेट 15 जून से 19 जून तक अपना प्रवेश पत्र डाउनलोड कर सकते हैं, जिसके लिए वेबसाइट भी दी हुई है, यूपीपी की वेबसाइट। गौरतलब है कि इकतालीस हज़ार दो सौ पचास पदों पर होने वाली सिपाही भर्ती के लिए 22 लाख से अधिक अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है। सोमवार को उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड के नागरिक पुलिस ने पुलिस के तेईस हज़ार दो सौ पचास पदों और पीएससी के अट्ठारह हज़ार पदों के लिए होने वाली लिखित परीक्षा का कार्यक्रम घोषित कर दिया। अट्ठारह उन्नीस जून को होने वाली सिपाही भर्ती की लिखित परीक्षा दो पालियों में होगी। प्रथम पाली 10 से 12 तक होगी, वहीं द्वितीय पाली दोपहर 3 से शाम 5 बजे तक होगी। छप्पन जिलों में आयोजित होंगी परीक्षाएं। सिपाहियों के लिए इकतालीस हज़ार दो सौ पचास पदों पर होने वाली लिखित परीक्षा प्रदेश के छप्पन जिलों में करीब 860 केंद्रों पर संचालित होगी। हर जिले में एसएसपी स्तर का अधिकारी, परीक्षा का नोडल अधिकारी, जोन व रेंज स्तर के अधिकारी पर्यवेक्षक होंगे। गौरतलब है कि उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड ने 14 जनवरी को तेईस हज़ार पाँच सौ बीस नागरिक पुलिस व अठारह हज़ार पीएससी के सिपाहियों की सीधी भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया गया किया था। होगी माइनस मार्किंग। आप सभी को पता है सिपाही भर्ती लिखित परीक्षा 300 अंकों की होगी। परीक्षा में दो दो अंकों का एक हर प्रश्न होगा। डेढ़ सौ प्रश्न परीक्षा में पूछे जाएंगे। मूल्यांकन में माइनस मार्किंग भी होगी। गौरतलब है कि हर गलत उत्तर पर आपके जीरो पॉइंट फाइव अंक काट लिए जाएंगे। कैंडिडेट के लिए ज़रूरी बात है, यही मेन है आपको बताने के लिए। अभ्यर्थी को परीक्षा केंद्र में प्रवेश के लिए दो घंटे पहले पहुंचना होगा। अगर आप दो घंटे पहले नहीं पहुंचते हैं तो आपको बाद में एंट्री नहीं दी जाएगी। जूता पहनकर परीक्षा केंद्र में जाने की अनुमति बिल्कुल नहीं है। अगर आप जूता पहन के जाते हैं तो आपके जूते को बाहर फेंक दिया जाएगा। अगर आप कुछ तीन पाँच करते हैं तो आपको परीक्षा केंद्र में बैठने नहीं दिया जाएगा। एडमिट कार्ड के साथ फोटो, पहचान पत्र आदि लाना ना भूलें। सबसे महत्वपूर्ण बिंदु यही है कि अगर आप अपना फ़ोटो और पहचान पत्र नहीं ले जाते हैं तो आपका एडमिट कार्ड किसी काम का नहीं है, वहाँ से आप बाहर कर दिए जाएंगे। तो आपको एडमिट कार्ड, फ़ोटो और पहचान पत्र तीनों चीज़ें लेकर वहाँ जानी है। कैंडिडेट का बायोमेट्रिक रजिस्ट्रेशन भी होगा। तो ये तो बातें थी कि आपको क्या लेकर जाना है। अब मुख्य बात पर आते हैं, अगर ये चीज़ें आप लेकर गए तो बाहर कर दिए जाएंगे। पहला संचार उपकरण, दूसरा स्मार्ट घड़ी, तीसरा पाठ्य सामग्री, चौथा कागज़, फिर पेंसिल, ज्यामितीय box, plastic pouch, calculator, scale, लेखन, pad, pen drive, eraser eraser log table, electronic pen. ये सारी चीज़ें अगर आप लाते हैं तो आपको या तो परीक्षा से बाहर कर दिया जाएगा या तो ये सारी चीज़ें आपकी फेंक दी जाएंगी, ये किसी काम की नहीं होंगी। तो ऐसी स्थिति में आपसे निवेदन है कि आप ये सारी चीज़ें बिल्कुल लेकर ना जाएं, वरना ये सारी चीज़ें आपकी बिल्कुल वहाँ से फेंक दी जाएंगी या फिर आपको परीक्षा से बाहर भी किया जा सकता है। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। बताई गई चीज़ों का ध्यान रखें, जो चीज़ें ले जानी है वो ले जाएँ, जो चीज़ें नहीं ले जानी है वो चीज़ें ना ले जाएँ। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। धन्यवाद।